राजधानी रायपूर के हिर्दे इस्थल में लगभग 11 करोड रुपए की लागत रासी से 19 एकड रगबा में विक्सित हो रहे आक्सीजोन का मुख्यमंत्री भुपेज वगेल ने आज सुभारम किया इसके प्रथम चरण में 12 एकड में अभी तक 4 करोड रुपए की रासी से 72 प्रजातियों के 4000 से अधिक पौधे लगाए गए जिसमें आम, जामुन, सीता फल, आवला तथा अमरुद जैसे फलदार व्रिक्ष और तितलियों को आकरसित करने के लिए जारूल, अमलतार, कचनार मौलस्री, अकास नीम, जैसे फूलदार पौधे भी शामिल किये गए हैं साथ ही ऑक्सीजोन में 503 पुराने पेडों को सरक्षित किया गया है और यहां पार्किंग, पात्वे, वाटर बाडी में आने वाले पेडों को भी नहीं काटा गया है ऑक्सीजोन में 3 किलोमीटर से अधिक लंबाई में पात्वेव पकडंडिया तयार की गई हैं इसके अलावा यहां दो वाटर बाडी हैं जिसमें से एक प्राकृतिक और दूसरी निर्मित की गई है वर्सा का सारा पानी चैनल के माध्यम से कठा होता है और इसमें पौधर की सिचाई की जाती है साथ ही एक प्राकृतिक वाटर फॉल बनाया गया है जो रात में लाइट्स में बड़ा सुंदर दिखाई देता है ऑक्सिजोन में बच्चों के खेलने के लिए जूले, फिसल पट्टी और व्याम के उपकरण भी लगाए गया है ऑक्सिजोन में पौधे रोपन और सरक्षन के प्रयासों के कारण एक वर्स में ही हर्याली दिखने लगी है और पक्षी और तितलिया बड़ी संख्या में अपना बसेरा बनाने लगे हैं इसकी सुंदर्ता और हरितिमा का आनंद लेने के लिए लोग आने लगे हैं ऑक्सिजोन में लौन विक्सित किये गए हैं और छोटा गुलाब गार्डन भी तयार किया गया है विरो रिपोर्ट डियनेएक्स टीवी राइपोर्ड लोगारपड किया है और प्रृतिक्षा थी आज प्रृतिक्षा का समय समापत हुआ जो मार्निंग वहाग एबनिंग वहाग करने वाले लोगों के ले बिग बढ़ जगा और यहां हमारे जंगलों में जो मिलने वाले पेंड पौध है उनका भी यहां विर्क्षा रोपन किया गया है, पुराने पेंड को भी जैसे थे वैसी ही रखा गया है, किसी पेंड को काटा नहीं गया, बात भी बनाया गया है, जिसका लाब सहर के लोगों को मिलेगा, और वि और जो लोग अपने घरों में लाना चाहते हैं वन विभाग उनके घर पहुंचा के आज पेड़ उनको दे रहे हैं ताकि घरों में भी शुद्ध वातावर्ण रहे अक्सीजन मिले हमारी पोशिस यही है चतिजगड़ में चमालिश किसा जंगल है नदी की किनारे नालों की किनारे जो खाली जगह है उसमें व्रिक्षा रोपन हम लोग कर रहा हैं शहरों में भी ज्यादा ज्यादा हर्याली हो यह कोशिस शासन की है उसमें एक बहुत पूर्ण कदम आज पूरा हुआ यह बात भी सही है कि इसको बनाने में महुत सारे दुकाने तोड़ी गई हम लोग उस समय भी उसका विरूत किये थे और उनको बसाने की बात है तो उनके साथ अंध्याय नहीं होगा और इसको हमेशा इसी प्रकार के मेंटेंग करके रखना है हर्याली बनी रहे लोगों को स अब सबकी समय भागिदा आप घूमें आपको कैसा लगा आप दी आएंगे के मौर्निंग मॉकर में बहुत बढ़िया लगा आप बिल्कुल इसको उस प्रकार से बनाया गया जैसे गार्डन होता उस प्रकार से नहीं बलकि सभी प्रकार के चाहर उसमें पीपल है आम है ना आपने बलाई कुछ क्या विसा है मंत्रियों कसा बैठा करके अब जो निगम मंडल की बात हो रही है उसी मामिले में अभी चर्चा होगी कि सभी मंत्रियों से सिन्यार लोगों से भी पार्टे का अध्यक से भी चर्चा करके एक मद बना के आई कमांड से अनमत्रि लेकर उसको टिकलेर करें कि जोड़ी को लेकर चर्चा बहुत गरम है क्या होगा जो पहले चुनाव समय जोड़ी वैसे मंत्रियों के बीच कोई कोई गलत हमी नहीं है सारे मंत्री ही कहें और किसी कोई गलत हमी है तो उसे दूर कर लेना चाहिए बीजेपी कारव अर्दयों के मामले में कि भूख मरी कि कगार पर लोग नाज जी सरकार दावे करें घर कर आच पहुंचा जा रहा है रमान सिंग जी अपने कारकाल कर इसाब किताब देख लिए इसके बाद बात करें जहां तक के अर्दय की बात है तो उसके घर में चाहमा प्रुप से बहुती दुखद है उसको इस प्रकार से कदम नहीं उठाना चाहिए और जहां तक मेरे मिलने की बात है तो मेरे मिलने के लिए उन्होंने आज़ेदान गिया ने किसी से संपर्था है और भारती जंता पार्टी हमेशा गलत हमी पाइदा करती है और अभी भी कर रहे उसका लाफ राश्टी स्तर पर मिले यह भारती जंता पार्टी जाते लेकिन वहां से निकल ही नहीं रहें तो यदि हैं तो अपने अनुभाव का लाफ 36 गड़ के लोगों मिलना चाहिए यदि वह आलोचना भी करते हम उसको सुझाओ के रूप में लेते हैं लेकिन इ करोना काल में भी हमने किसी वहाग का कुल काम रूपा नहीं एक तरफ जब लागडाउन था और उसमें सारे ब्यापारी प्रतिष्ठान बंद थे ऐसे समय में वन विवहाग के पहल से हमारे जो स्वासायाता समू है उसके माध्यम से हम लोगों ने ना केवल महुआ खरीदा इमली खरीदा बलकि इंदू पत्ता भी संग्रहन हम लोगों ने किया है ताकि यहां के जो हमारे आदवासी भाई है या परमपरगत रूप्स निमासी उसे किसी प्रकार को कोई नुक्सान ना हो यह हमारी कोशिश रही है उसमें हमको सफलता मिली नब्बे प्रसत जो करका कम सुरू करें हैं मैंने सभी विधायकों से बात की जिला पंचयात के अध्यक्षों से सरपंच्चों से अधिकारियों से बात करके इसको सुरू करवाया बहुं सारे लोग हाई कोट गए यह यह लगा है इस काम को रोका जाना जीए सोचल डिस्टेंसिंग मेंटेंड होता है लेकिन हम लोग पता है जब गोधी खुदाई करते हैं मिटी खुदाई करते हैं तो अपने आप सोचल और फिसकल डिस्ट्रेंसिंग का पालन होता है लेकिन कुछ लोग गये थे और आपने देखा किस देश में सरवाधिक मजदूर 36 गड़ के लगे थे 26 लाक मजदू कर रहे हैं अब सौ दिन पूरा करने वाले में भी हमारे 37 गड़ में सरवाधिक परिवार हमारे 36 गड़ के लगातार हम लोग कि करोना काल में संक्ल नहीं हम ईह ठरे बैठे होना पड़े इसके लिए हर विभाग के लोगों ने बढ़ चड़ के काम किया है, हमारे नगरी प्रसासन जो पहले पुलीस की तस्वीर थी शतीर गड़ में वो तस्वीर बदली है। आज एक सहयोगी के रूप में, साथी के रूप में, सहायता करते के रूप में, पुलिस के भूमका लोगों ने देखा है, तो अलग प्रकार के भूमका है, हमारे पुलिस सामने आया है, जिला प्रसासन के भूमका आप देखें, इस प्रकार से कभी काम ने होता, जो काम करके दिखाया इसका चाहिए गड़ में सब लोगों ने और ना केवल हमारे अधिकारी कर्मचारी मंत्री विधायक बलकि समाज के विभी नुबर्ग के लोगों ने बढ़ चड़कर हिस्सा लिया जिससे भी अपील हम लोगों ने किया जितना उम्मीद करें तो उससे ज्यादा बहतर काम करके लोगों ने दिखाया है तब आज इस्तिती यह है चैसो से कुछ अधीक एक्टी मरीज हमारे पास ह और धीरे से मैं समझता हूँ कि दस जुलाई तक के आंकड़े और कमा जाएं आपके कारकरता यह जानना चाहते हैं कि कब तक लिस्ट आजाएगी पहली करें देखिए उस दिन पुनिया जी आया थे समय मीटिंग हुई थी आज फिर सभी सीनियर लोगों साथ बैठ रहे हैं राय सुमारी करेंगे उसके बाद हाई कमान से अनमती लेंगे उसके बाद डिक्लेयर होगा बहुंच जल्दी हो जाएगे प्रेस के सामने आके बात करते रहे हैं मंत्री मुटा उस दिन जे घबा मैं आलम मंत्रित किया अपने निमाज में पत्रकार हो और आपी लोगों नंक कहा कि सरकार के तरफ से को behथकृत को प्रवक्ता हो फ्र… उसको श्री रिपीट कर देरे एक नोडीफिकिसं ऐसा कर पूरब प्रदेश और देश जानना चाहता है कि जीरम घाटी में सड़ेंदकारी कौन है हत्यारे लोग कौन है उसका तानावाना कौन मास्टर माइंड कौन है और एनाईये जांच करने में असफल रही है उन्होंने अपने फाइनल रिपोर्ट सम्मीट कर दिया हम मांग रहे लेकिन रिजल्ट क्या रहा है 2013 का मामला है और 2020 बीस बीतने जा रहा है और इतने दिनों में जीन के नाम फाइर में दल्स थे उनका नाम उन्होंने ओमिट कर दिया उनका बाहर कर दिया रमन्ना का गणपती का और बुट्सा उसिंडी का बुट्सा का इनके नाम वह बाहर करती है इससे ज्यादे दुर्भाग जैनक बात और क्या होगी हमको तो चाहिए कौन लोग है जो हमारे नेताओं का नर्संहार किया